फ्रेंड्स, आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे two stroke cycle engine. Two stroke cycle engine किस लिए बोलते हैं? क्योंकि एक साइकिल कंप्लीट करता है two stroke of the piston, जबकि जो फोर स्ट्रोक इंजन होता है उसके अंदर फोर स्ट्रोक में एक साइकिल को कंप्लीट किया जाता है। इसका मतलब यह है कि एक वर्किंग स्ट्रोक मिलेगी एक revolution of the crank shaft, यानी कि एक बार क्रैंक रिवॉल्व करेगा तो उसके दौरान एक स्ट्रोक मिलेगी, एक वर्किंग स्ट्रोक मिलेगी इन Two Stroke Engine. और मेन डिफरेंस जो रहेगा two stroke and four stroke engine के अंदर, वो method of filling the charge, यानी कि किस मेथड से जो चार्ज है वो फिल हो रहा है सिलेंडर के अंदर और कैसे वो रिमूव हो रहा है चार्ज, यही बेस डिफरेंस है इसमें, यानी कि कैसे चार्ज अंदर आ रहा है और कैसे चार्ज काम होने के बाद रिमूव हो रहा है, एग्जॉस्ट हो रहा है सिलेंडर से। जो फोर स्ट्रोक जो इंजन होता है उसके अंदर जितने भी ऑपरेशन होते हैं वो परफॉर्म किए जाते हैं इंजन पिस्टन, यानी कि सक्शन एंड कंप्रेशन जो भी स्ट्रोक हो रही है तो पिस्टन का मूवमेंट होता है अलग अलग पोजीशन पे, तो उसी के दौरान ऑपरेशन परफॉर्म किए जाते हैं। लेकिन जो Two Stroke Engine होता है उसमें फिलिंग प्रोसेस या फिर जो भी है वो कैसे की करी जाती है, फिलिंग प्रोसेस को किया जाता है। जो चार्ज होता है ना वो क्रैंक केस में कंप्रेस किया जाता है उसको, यानी कि चार्ज आने के बाद क्रैंक केस होता है उसके अंदर कंप्रेस किया जाता है और जैसे ही कंप्रेस चार्ज पुश करेगा, यानी कि कंबशन, यानी कि product of combustion exhaust port से बाहर निकल आएगा। ठीक है, इस तरीके से दो ही स्ट्रोक कंप्लीट सफिशिएंट होती है कंप्लीट करने के लिए एक साइकिल को और एक करने के लिए फ्रेश।